हेलो गाईज, वेरी गुड मॉरिंग, आई ही नाव, विलकम यॉल इन अग्रिकल्चर एडर 24-7 तो गाईज, जैसा कि आप लोग को पता है कि प्रिवियस एर सेशन जो है रबर बोड का लास्ट टाइम मैंने लिया था गाईज, तो उसका ही अभी दूसरा पार्ट जो है, वो आज मैं ले रही हूँ तो आज की क्लास में हम लोग प्रिवियस एर के बहुत सारे क्वेशन सॉल्व करेंगे, जो रबर बोड में पूछे गए थे अजो पिछली बार मेंने करेंगे, जिन को हम लोग हों करनेगे, क्वेशन से रबर बोड में आये थे तो क्योंकि आपको पता है नोटिफिकेशन आ चुकी है और एक्जाम डेट भी आपकी कभी भी आ सकती है तो गाईज अभी मैं आप लोग के साथ डिसकस करने वाली हूँ प्रीवेस या रबर बोट का क्वेशन पेपर तो चलो सबसे पहले आप लोग अग्रिकल्चर रिड़ा 24-7 को जरूर से आप लोग सबस्क्राइब कर लीजे यूट्यूब पे और डाउनलोड कर लीजे इसके अप को ठीके गाईज तो चलो आप लोग का फर्स्ट क्वेशन जो है आप लोग की स्क्रीन पर रहें गाईज विच सोईल हाज हाइस्ट केटाइन एक्सचेंज कपैसिटी कौन सी सोईल है जिसमें आपकी हाइस्ट केटाइन एक्सचेंज कपैसिटी होती है लोमी सैंड होगा लोमी सोईल होगा सैंडी लोम होगा या फिर कले लोम सोईल होगा तो गाईज पड़ावट से बताईए किस question का answer क्या होगा कौन सी soil है जिसमें cation exchange capacity जो होती है वो maximum होती है कौन सी soil की highest cation exchange capacity होती है तो गाइस जल्दी से इस question का answer दीजे इस question का answer क्या होगा लोमी soil होगा सारी लोमी sand होगा लोम होगा sandy loam होगा या फिर clay loam होगा तो गाइस quickly answer कीजे इस question का क्या answer होगा कौन सी सोयल होगी जिसकी हाइस के टायन एक्सचेंज के पैसिटी है बताइए जल्दी से बताइए आंसर क्या होगा कौन सी सोयल है जिसकी हाइस के टायन एक्सचेंज के पैसिटी है तो देखो आपका सही आंसर होगा गाइस क्ले लोम ठीक है क्ले लोम सोयल जो है गाइ which of the following sequence is being used in combination seed treatment, combination seed treatment में आप, sorry, आप seed treatment में कौन सा sequence यूज करोगे, rhizobium, fungicide, insecticide, ये sequence यूज करोगे, या फिर आप लोग fungicide, insecticide, rhizobium, ये वाला sequence यूज करोगे, या फिर insecticide, rhizobium, fungicide, ये sequence यूज होगा, या फिर rhizobium, insecticide, ये वाला sequence यूज होगा, तो जल्दी से बता दीचे कौन सा sequence आप लोग यूज करोगे, जब आप seed treatment करोगे, ठीके, seed treatment में कौन सा combination है, जो यूज करा जाएगा, जल्दी से बताएगा, इस question का answer क्या होगा, देखे, कौन सा combination है, कौन सा combination यूज होगा, seed treatment में, seed treatment में, जब आप seed treatment देते हो, ना, तो seed treatment में, ताकि infected seed, जो है, infected seed के थूज के थूज नहीं हो, उससे पहले हम लोग treatment प्रोवाइट करते हैं, तो कौन सा treatment दोगे आप, तो यहाँ पर आप treatment प्रोवाइट करोगे, fungi site, insecticide and rhizobium, कौन सा treatment यूज करोगे, fungi site, insecticide and rhizobium, यह वाला treatment आप यूज करोगे, चलो, next question है आपका, which component is used in cell wall of plant, तो मैंने आप लोगों को जब plant cell पढ़ाया था, जब मैंने इसके अलावा मैंने आप लोगों को यह host recognition बताया था, उसमें भी मैंने आपको कुछ compositions बताये थे cell wall के, तो वहाँ पर plant cell wall का भी composition, even though carbohydrate में भी मैंने बताया है, तो आप लोगों जल्दी से बताओ, कौन सा component होता है, जो plant cell wall में यूज होता है, phosphorus, calcium, sulfur और potassium, जल्दी से बताये, कौन सा ऐसा component है, जो plant cell wall में यूज होता है, फटावर्ट से बताये गाई इस question का answer क्या होगा, plant cell wall में कौन सा component यूज होता है, phosphorus यूज होता है, calcium यूज होता है, sulfur यूज होता है, या फिर आपका potassium यूज होता है, है हाँ ठीक है चलो next question का answer दीजे which of the following crop rotation is best for maintaining the soil fertility हाँ आपको पता है हम crop rotation use करते है soil fertility को maintain करने के लिए क्योंकि हर एक crop की nutrient requirement जो होती है guys वो अलग-अलग होती है ठीक है हर एक crop की nutrient requirement जो होती है वो अलग-अलग होती है ठीक है who can apply for this देखो guys यहाँ पर BAC agree के जो student है वो इसके लिए apply कर सकते है ठीक है BAC AG की student जो है वो इसके लिए apply कर सकते है और यह post आपकी field officer की ठीक है field officer की rubber board में सदीप सर ने session भी लिया था आप वो session भी देख सकते हो उन्होंने completely rubber board की बारे में बताया था guys ठीक है इसकी vacancies आ चुकी है अब आप लोग देख लीजेगा सनने इस पर session भी लिया था तो इसलिए मैं कहती हूं कि agriculture अड़ा को subscribe कर लो यार इसकी YouTube channel को subscribe कर लो ताकि notifications आपको मिल सके time by time ठीक है तो संदीब सर्ण ने उस पर session लिया है आप उसको देख सकते हो ठीक है तो जल्दी से बताएगा इस soil fertility को maintain करने के लिए कौन सा इन में से crop rotation method यूज करा जाता कौन कौन सी crop को यूज करा जाएगा फटा फट से बताओ जल्दी सांसर दो गाईस कौन सा यहां पर rotation यूज करा जाएगा crops के crops को maintain करने के लिए crops की fertility को maintain करने के लिए विंदो जल्दी से बताएग क्योंकि आपको पता है कि हर एक crop की neutrino requirement अलग-अलग होती है ठीक है तो इसलeffective cream लेती है तो इसलिए हम क्या करते हैं यहां पर crop roachion यूज करतें है तो गाईस यहां पर answer क्या होगा fourth question का answer क्या होगा जल्दी से बताओ fourth question का answer क्या होगा fourth answer होगा गाईस यहां पर D. sophistic here answer होगा D साथमियोट grem आप आप सोयमीन यूज करोगे, सोयमीन के साथ वीट ग्रैम यूज करोगे, और उसके साथ ग्रीन ग्रैम यूज करोगे, ठीक है गाइस, ओकी, चलो, नेक्स कोशन का अंसर दीचे, विच्वन आफ दो फॉलंग डिजीज और पीजन पी इस टॉंस्मीटेड बाई इरॉइड माइ गईज ये क्वेशन में करवा भी चुकी हूँ, रैपिट फायर सीरीज में भी करवाया है ये क्वेशन में ने, ठीक है, रैपिट फायर सीरीज में भी करवाया है और पेड बैच के स्टूडेंट को भी करवाया है, उनको तो बहुत ही अच्छे से समझाया था, तो गईज फटावट से बताओ, इस question का answer क्या होगा, which one of the following disease of pigeon pee is transmitted by eroid mite, eroid mite की तुरू कौन सी ही disease है, जो आपके transmit, ये सौरी, pigeon pee का, जो disease आपके transmit होती है, उसके लिए pathogen कौन सा होगा, फटावट से बताओ, phyto-photora stem rot होगा, या फिर आपका circuspora leaf spot होगा, मुजएक, येलो मुजएक होगा, या stylty मुजएक होगा, कौन सी disease होगी, जो आपकी eroid mite के तुरू, आपकी spread होती है, transmit होती है, फटावट से बताओ, इस question का answer क्या होगा, जल्दी से बताओ, कौन सी disease है, जो आपकी spread होती है, तो guys, answer होगा, आपका stylty मुजएक, ये मैं मैंने बताया भी था तो यह जो डिजीज है आपकी स्टैल्टी मुजाइक है जो आपकी इरॉइड माइट से आपकी स्प्रेड होती है यह पैतलोजी की रैपिट फाइर सीरीज में भी मैं करवा चुक है पेड वैस के स्टूडेंस को भी करवा रही ठीक है चलो विच क्रॉप फालोइंग है डबल संबायोटिक रिलेशन्शिप नाइटरोजन फिक्सेशन गाइस जो नाइटरोजन फिक्सिंग बेक्टिरिया होते हैं इसमें से डबल डबल जो आपकी संबायोटिक रिलेशन्शिप है ठीक है डबल संबायोटिक रिलेशन्शिप है जो है आपकी वो क किसमें होगी नाइटरिजन फिक्सिंग बेक्टिरिया में डबल सिंबायोटिक रिलेक्शनशिप किसमें होगी जल्दी से बताओ आपकी फैसियोलस में होगी कैसे नस में होगी या फिर सिस्बानिया में होगी या फिर ग्लासीन max में होगी चल्दी से बताओ गाई आंसर क्या होगा इस question का फटाफट से बताइए तो गाई इस question का answer होगा आपका सस्बैनिया रॉस्ट्राटा ठीक है सस्बैनिया रॉस्ट्राटा जो है गाई यह आपका बिल्कुल correct answer होगा इसमें आपका क्या होता है double symbiotic relationship होती है with nitrogen fixing bacteria के साथ क्या होती है double symbiotic यह आपके relationship होती है nitrogen fixing bacteria के साथ ठीक है गाईज ओके चलो अब next question है आप लोग का which form of ammonia is used in urea ammonia का कौन सा form है जो urea में use करा जाता है amide होगा या फिर ammonical होगा nitrate होगा या फिर nitrite होगा तो कौन सा form है यहाँ फिर ammonia का जो आपका urea में use करा जाता है थे जो आपका urea में use करा जाता है तो guys आपका answer होगा amide ठीक है answer होगा आपका amide amide जो है guys यह आपका use करा जाता है यह ammonia का ऐसा form है जो आपका urea में use करा जाता है ठीक है चालो next question का answer देंगे the study of relationship of agriculture crop and environment is called भाई जो relationship होती है agriculture crop की environment के साथ में बहुत easy question है यह तो ठीक है क्या होगा एग्रो ecology होगा agroclimatology होगा metrology होगा या फिर आपका auto ecology होगा तो guys यहां पर answer क्या होगा आपका relationship sorry study of relationship जो relationship है उसकी study और कौन सा relationship agriculture crop and environment और in moment क्या होता है ecology और agricultural crop agro ठीक है तो यहां पर agro ecology बोला जाएगा किसको agro ecology बोला जाएगा आपकी relationship को जो आपकी agriculture crop और किसके बीच होती है environment के बीच होती है बात समझ में आई ठीक है चलो next question का answer दीजिए the upper limit of soil moisture available for the plant growth भाई जो upper moisture level होता है यह मैं करवा भी चुकिए agriculture foundation classes में मैं ने करवाय था 9 से 10 वाली जो क्लास होती है उसमें मैं करवा भी चुकिए है ठीक है अपर लिमिट of soil moisture available for the plant growth plant growth में जो आपका अपर लिमिट होती है soil moisture level की जो यह water level आपका होता है इसको क्या बोला जाता है PWD बोला जाएगा field capacity बोला जाएगा hyroscopic coefficient बोला जाएगा matrix sanction बोला जाएगा क्या बोला जाएगा इसको जो आपका plant growth के लिए जो आपका soil moisture जो अपर लिमिट होती है soil moisture की उसको क्या बोला जाता है जो soil water के form में होता है और अपर लिमिट में होता है तो इसको बोला जाता है guys field capacity क्या होगा field capacity होगा करवा चुकिए हो ना field capacity use of azola, azola का use जब करा जाता है, तो उसमें possible limitations क्या होती है, less availability of water, water content बहुत कम चाहिए, low survival rate during the summer summer season में survival rate बहुत कम चाहिए, या फिर problem of transportation transportation की दिक्कत हो दिए, या फिर all of these, तो guys answer क्या होगा, जब आप azola का effective use करते हो, azola को use करते हो, तो उस time पर क्या possible limitations है, जो आपको रखनी होती है, तो answer क्या होगा guys इसमें answer होगा आपका all of these भाई, सारी की सारी ही limitations आपको रखनी होती है, water की availability low, low survival rate during summer ये भी आपको ध्यान रखना होता है and problem of transportation, transportation की दिक्कत भी यहाँ पर होती है ठीक है, चलो, next question का answer दो, when the slaughter tapping done in the rubber slaughter tapping जो होती है, rubber में कब होती है, guys एक बात बता देती हूँ slaughter tapping जो होती है, ये क्या होता है rubber जो है, जब आपका निकाला जाता है, तो natural latex से निकाला जाता है, ठीक है latex form में निकाला जाता है, तो जब उसे naturally निकाला जाता है, उसको slaughter tapping method जो है, ठीक है, तो ये कब करा जाता है, आपका, once in a month once in a year, twice in a year और prior to replacing plantation, जल्दी से बताए guys, कब slaughter tapping जो है, ये rubber में कब करी जाती है, महिने में एक बार साल में एक बार, साल में दो बार या फिर prior to replacing plantation तो guys, answer होगा आपका prior to replacing plantation D, आपका answer होगा, ठीक है चलो, next question का answer हम लोग देख लेते हैं, वीवी पेरिस germination, it's seen in वीवी पेरिस germination, ये animal husbandry का question है guys, animal husbandry का question है, वीवी पेरिस germination is seen in वीवी पेरिस germination इमने से किस में देखा जाता है चाउ चाउ में देखा जाता है bitter guard, watermelon या फिर spongy guard में देखा जाता है जल्दी से बताओ, इस question का answer क्या होगा, वीवी पेरिस germination, जो है, ये किस में देखा जाता है, वीवी पेरिस germination किस में देखा जाता है, तो ये आपका चाओ चाओ में देखा जाता है ठीक है चाओ चाओ किया है गाईस चाओ आपकी नदन चाइना में ठीक है नदन चाइना में डॉक की एक breed है ठीक है इनके जो ears होता है ना इनकी sorry जो ears होते हैं वो E-Ract होते हैं ठीक है यह होता है हो बिलकुल E-Ract होते हैं ठीक है तो यह अगर पूचा जाए तो यह आपकी यह आपकी डॉक की ब्रीड रहे है नदद Ну चाइना में मिलती है ठीक है उसको बोलते हैं ndsug और यह किसका एक्सांपल है ? WV Paris germination ठीक है ? WV Paris germination का example है ठीक है ? चलो. next question हम लोग देख लेते हैं Internal crop research institute for semi arid and tropics. एक्री सेट कहां located है ? International crop research institute for the semi arid tropics is located at Alipo में होगा या फिर चैठराबाद में होगा या फिर पैरिस में होगा ? बताईए आंसर क्या होगा तो guys यहां पर आंसर होगा आपका हैदरावाद इंडिया ठीक है है हैदरावाद में आपका एक रिसेट जो है यह present है ठीक है चलो जल्दी से बताईए इस question का आंसर क्या होगा quantitative traits having low heritability are improved by pedigree selection recurrent selection mass selection या फिर pure selection जो quantitative traits होता है quantitative traits का मतलब होता है guys जि इनका environment के ओपर influence होता है या बहुत सारे जीन्स जिनको influence करते हैं या फिर environment का influence जिनके ओपर होता है जैसे weight हो गया height हो गया यह कुछ चीज़ों को quantitative traits बोला जाता है ठीक है तो इनका guys यह quantitative traits जोता है involvement से environment का influence इनके ओपर होता है ठीक है is actually इनकी jis heritability होती है एक generation से दूसरे generation में जाने की जो capacity होती है वो थोड़ी सी कम होती है इनमें heritability rate जो होता है वो कम होता है ठीक है तो यह आपको देखने को maximum मेलेगा recurrent selection में ठीक है इसमें क्यों होता है आपका improve करा जाता है characters को ठीक है improve करा जाता है characters को उसको बोले जाता है recurrent selection ठीक है चलो फिल्स फ्लार इन जैपनीज आर नोन एस फिल्स फ्लार जो आपके जैपनीज में होते हैं क्या बोला जाता है शोई सिन जूसी या फिर एकिबाना फ्लोरी कल्चर का क्वेशन है फ्लोरी कल्चर का क्वेशन है फटाफट से आंसर दो क्या आंसर होगा इस क्वेश पैटन है ठीक है फ्लार अर्रेंड पैटन है जिसमें एकी बाना को बहुत जादा यूस करा जाता है बताइए तो यहां पर जो यूस करा जाएगा गाई वह कहाँ जूसी ठीक है जूसी यूस करा जाएगा ठीक है चलोEorly Bearing Cultivate of coconut is, कौन सा होगा टॉल होगा device जल्दी से बताई गाईज answer क्या होगा इसका answer क्या होगा इस question का जल्दी से बताइए तो early bearing cultivate जो होता है guys coconut का वो आपका generally dwarf होता है ठीक है dwarf होता है early bearing जो आपका cultivate early bearing cultivate होता है coconut का वो आपका dwarf होता है ठीक है चलो next question का answer दीजे central arid zone research institute is located in बहुत easy question है भई काजरी जो है आपका ठीक है central arid zone research institute काजरी जो है आपका situated है तो guys यह answer हो जाएगा आपका जोदपुर ठीक है यह आपका situated है कहां जोदपुर में situated है ठीक है तो guys यह आपके rubber boat की questions थी ठीक है जो मैंने आप लोग को बताए नेक्स session में इस Saturday लेके आऊंगी आप लोग के लिए ठीक है इस Saturday हम लोग again दुबारा से नया session दुबारा से जो आपका part 3 है rubber boat के लिए वो मैं आपके लिए लेके आऊंगी तो guys जितने भी student ने rubber boat का form fill किया है यह जो student rubber boat की preparation कर रहे हैं तो यह इफको वाले student भी rubber boat का session देख लेते हैं क्यूंकि questions तो आपके agriculture के ही है और important questions ही है यहां पर भी ठीक है guys तो आप लोग की सारे questions attend कर सकते हो ठीक है आप लोग जब एक बार देख लोगी तो ऐसे क्यूंकि repeated examination के questions जो है ना guys यह काफी जादा पूछी जाता है ठीक है repeated question बहुत जादा पूछी जाता है तो इसलिए आप लोग इसे देख आप यह जो भी student इफको की preparation कर रहे हो या फिर आप लोग रबर बोट की preparation कर रहे हो तो आप लोग यह questions देख के previous year का idea लगा सकते हो कि क्या क्या महापेक है यह आपका इफको की test series है क्योंकि आपको पता है कि इफको के जो students है without test series भाई exam में अगर आप जाओगे तो थोड़ा सा एक बिल्कुल accuracy नहीं रहती ठीक है accuracy नहीं रहती तो उसके लिए आप इफको की test series join कर सकते हो और यह इफको का आपका batch है तो guys अभी offer चल र इसो का batch भी purchase कर सकते हो आप लो एग्री कल्चर का महापेक भी purchase कर सकते हो एग्री कल्चर के महापेक में आपको सारे video courses और इसके अलावा आपके recorded classes live classes guys किसी भी exam के रहे मिल जाएंगे चाहे आपका यूपी कैटिट का हो राजिस्थान जेईटी का हो IBPSSO के लिए हो चाहे व कि तो आप लोग एग्री का महापेक भी purchase कर सकते हो ठीक है और बाकि इफको की test series आपकी है ही ठीक है और यह आपका इफको का paid batch है जो start हो चुका है अगर कोई student अभी भी admission लेना चाहता है गाई तो आप लोग ले सकते हो ठीक है अभी भी इसमें इन्रोल कर सकते हो ठीक है व आपका batch है जागा नीचे आप लोग व्यू offers में जाओगे वहाँ पर आपको y447a code यूज करना है आपको हाँ पर offer मिल जाएगा ठीक है आपको 10% discount मिल जाएगा यह अभी तो offer चला है तो ज्यादा discount मिल जाएगा और आप इविन दो इफको का जो बैच है जैनरली 2200 का यह 1200 में मिल जाएगा ठीक है गाईज अगर आप y447a code यूज करते है ठीक है तो गाईज यह आपका आज का session था जो rubber board पे था ठीक है अब next session भी में आप लोग के लिए rubber board के previous year questions जो आपका रहे गया है वो part 3 में लेके आउंगी तो guys आप लोग जरूर session देखेगा जिससे आपक PSSO या फिर आप लोग IFCO या फिर IFCO की test series आप purchase कर सकते हो ठीक है guys तो आज का session यही था ठीक है अब मैं आपको मिलूँगी 11 से साड़े 11 वाली class में जो आपकी plant pathology की होती है जिसमें मैं आपके लिए आज कर लेके आ रहे हूं प्रीविस year के questions ठीक है जो plant pathology में पूछे गए इविन बैंक को मारा स्टा में आभी PSSO में और सारे exams में ठीक है तो तब तक के लिए bye bye और अपना खयाल रखेगा कर दो झाँ है जिसमें में स्टानी है झाँ है ड हम जीक है जढिए बना से समत्रा राम में पूछे थाया जा याज कर दो है लिए घजन्धानी है स्टानी है झाल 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 झाल